दोस्तों, गर आपने अपने टिकट रेलवे के काउंटर से जाके लिया था, अगर आपका टिकट खो गया है, तो उस situation में आपको नया टिकट कैसे मिलेगा, इसको बनवाने के लिए कि आपको प्रोसेस करने पड़ेगा, कितने फी और चार्जिस देने पड़ेंगे, और अग के साथ आपको इस वीडियो की स्किप करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, वीडियो यह से स्टार्ट होने वाला है, तो आईए शलिए, शुरू कर लेते हैं, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, अगर आपके पास एक काउंटर का टिकट था, अगर वो खो गया है, या फिर किसी भी रीजन से वो मिसिंग हो चुका है, तो अगर आपके पास उसका फोटो है, या फिर फोन पे आया हुआ मैसेज है, तो उसको दिखा कि आप रेल्वे में ट्रेवल नहीं कर सकते हैं, आपको वहाँ पर विदाव टिकट मना जाएगा, और विदाव टिकट व इसके लिए आपको जाना होगा रेल्वे के काउंटर पे, वहाँ पर जाने के बाद आपका टिकट मिसिंग के लिए एक फॉर्म देते हैं, उस फॉर्म को आपको वहाँ पर फिलप करना पड़ेगा, जिसमें आपको पूरी डिटेल देनी पड़ेगी, कौन सी आपकी ट्रे इसके बाद आपको वहाँ पर इसको प्रॉपर देना पड़ेगा, इसके बाद आपको वहाँ पर नया टिकट जो है वो इशू कर दिये जाएगा, लेकिन आपसे कुछ चार्जस भी लिये जाएंगे, अगर आपका जो टिकट है वो नौन-AC का है, तो वहाँ पर आपका टि में आपको क्या करना चाहिए, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, तो वीडियो के लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए होईएगा, तो सब्सक्राइब जरूर करके जाएगा, क्योंकि आपकी सब्सक्राइब के मुझे काफी जादा मोटिवेशन मिलता है, मैं मिलता ह आपको के साथ तो अपना ख्याल रखिए, टेक क्यार एंड हापी जर्नी